स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel iLawTalks पर। दोस्तों, मैं डॉक्टर इरशाद खानम। आज हम कॉन्ट्रैक्ट फर्स्ट का अगला वाला चैप्टर प्रतिफल के आवश्यक तत्व के बारे में पढ़ेंगे। प्रतिफल के आवश्यक तत्व को समझने से पहले जो लोग मेरा यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो इसके पहले वाले वीडियो को देख लें ताकि उन्हें कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये समझ में आ जाए, संविदा क्या है, करार क्या है, वचन, प्रतिफल, प्रस्तावना, प्रतिग्रहण, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, इनका एक वीडियो मैं डाल चुकी हूँ और इनकी जो डेफिनेशंस हैं वो मैं आपको बता चुकी हूँ। तो अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप पहले उस वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो और आपके जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर होते जाएँ। आज हम बात करेंगे प्रतिफल के आवश्यक तत्व की। प्रतिफल जो है वो एक संविदा का बहुत ही महत्वपूर्ण आवश्यक तत्व में से एक तत्व है। अब प्रतिफल के भी क्या-क्या आवश्यक तत्व होते हैं, प्रतिफल में क्या-क्या तत्वों का होना आवश्यक है जिसकी वजह से एक संविदा वैध संविदा बनती है, आज हम उसका अध्ययन करेंगे। परंतु उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनको धन्यवाद, और जिन लोगों ने नहीं किया है उनसे अनुरोध है, रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मैं जितने भी वीडियो अपलोड कर रही हूँ उसका आप लाभ उठाएँ। साथ ही साथ कोने में एक बेल आइकन दिया गया है, आप उसको क्लिक कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट फर्स्ट का जो भी चैप्टर मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ वो एलएलबी फर्स्ट सेम की एग्ज़ाम के हिसाब से अति महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है और साथ ही साथ नेट की तैयारी कर रहा हूँ, सिविल जज की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है क्योंकि इनमें से बहुत से क्वेश्चन हैं जो कि बनते हैं। तो हम बात करते हैं प्रतिफल के आवश्यक तत्व की। प्रतिफल का आवश्यक तत्व को समझने से पहले यह ज़रूरी है कि आप प्रतिफल के बारे में पहले समझ लें कि प्रतिफल कहते किसे हैं। प्रतिगृहीत प्रस्तावना अर्थात वचन एवं प्रतिफल करार का निर्माण करते हैं। बिना प्रतिफल के किया गया करार शून्य होता है। प्रतिफल एक प्रकार से वचन की कीमत होती है। अब हमने जब कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा था तो कॉन्ट्रैक्ट में हमने एक चीज़ पढ़ी थी कि पहले एक प्रस्ताव होगा, फिर प्रस्ताव को प्रतिग्रहण किया जाएगा, मतलब एक किसी कार्य को करने या ना करने के लिए एक वचन दिया जाएगा। वो वचन एवं प्रतिफल की वजह से ही करार का निर्माण होता है। बिना प्रतिफल के अगर आप किसी भी करार को करोगे तो आपका वह करार शून्य हो जा होगा। तो प्रतिफल जो है वो एक प्रकार से वचन की कीमत होती है और उसके बिना आपका करार शून्य होता है। अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें, ब्लैक स्टोन के अनुसार प्रतिफल ऐसे मुआवजे को कहते हैं जो संविदा का एक पक्षकार दूसरे को देता है। ब्लैक स्टोन के अनुसार क्या परिभाषा है? ब्लैक स्टोन कहता है कि प्रतिफल जो है वो एक ऐसा मुआवजा है जो संविदा का एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को देता है। पोलक के अनुसार, पोलक क्या डेफिनेशन दे रहे हैं प्रतिफल की? प्रतिफल ऐसे मूल्य को या कीमत को कहते हैं जिसके बदले में दूसरे पक्षकार का वचन प्राप्त किया जाता है और इस प्रकार से मूल्य के लिए दिया गया वचन परिवर्तनीय होता है। प्रतिफल क्या है? प्रतिफल ऐसी मूल्य को या ऐसी कीमत को कहते हैं जिसके बदले में दूसरा पक्षकार का वचन प्राप्त किया जाता है। मतलब दूसरा पक्षकार किसी कार्य को करेगा या नहीं करेगा, इस बात का वचन उससे लिया जाता है और उसके बदले में उसको एक कीमत अदा की जाती है। जो कीमत उसको अदा की जाती है वो उस वचन को परिवर्तनीय कराने के लिए होती है, उस करार को परिवर्तनीय कराने के लिए होती है। साधारण बोलचाल में अगर हम देखें तो प्रतिफल से आशय क्या होता है कि किसी व्यक्ति को उसके द्वारा किए गए कार्य के बदले में या सेवा के बदले में किसी मूल्य को देना या किसी मूल्य का दिया जाना, ये कहलाता है प्रतिफल। अब प्रतिफल की डेफिनेशन को एक बार हम देख लें जो भारतीय संविदा अधिनियम के अंतर्गत हमें दी गई है, तो उसकी डेफिनेशन हमें कहाँ दी है? धारा टू डी में। जबकि वचनदाता की इच्छा पर वचन ग्रहीता या अन्य व्यक्ति कोई कार्य कर चुका हो या करने से विरत रहा है या करता है अथवा करने से विरत रहता है अथवा कोई कार्य करने या करने से विरत रहने का वचन देता है, तब ऐसा कार्य या विरति या वचन उस वचन का प्रतिफल कहलाता है। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा टू के अंतर्गत जो आधारभूत डेफिनेशन से दी गई है, बेसिक डेफिनेशन दी गई है, उसके अंतर्गत प्रतिफल की डेफिनेशन दी गई है और उसके अंदर वो क्या कह रहा है कि वचनदाता की इच्छा पर वचन ग्रहीता या कोई अन्य व्यक्ति जिसको कि वचन ग्रहीता ने नियुक्त किया हो, या तो कोई कार्य कर चुका हो या किसी कार्य से करने से अलग होता है या कोई कार्य करता है या उस कार्य को ना करने का मतलब विरत रहना मतलब ना करना, अथवा किसी कार्य को करने से विरत रहता है या किसी कार्य को करने या करने से विरत रहने का वचन देता है, तब ऐसा कार्य या उस कार्य को ना करना वचन होता है और उस वचन का प्रतिफल कहलाता है। तो ये हमने देखे प्रतिफल के क्या कहते हैं, प्रतिफल किसे कहते हैं और प्रतिफल की डेफिनेशन क्या है। अब हम देखते हैं प्रतिफल के आवश्यक तत्व। मुख्य रूप से प्रतिफल के अगर आवश्यक तत्वों की हम बात करें, चर्चा करें, तो मुख्य रूप से प्रतिफल जो है वो दो प्रकार से हमारे समक्ष रहे। पहला है प्रतिफल प्रतिज्ञाकर्ता की इच्छा पर। प्रतिफल प्रतिज्ञाकर्ता, प्रतिज्ञाकर्ता कौन? वचनदाता। तो प्रतिफल जो है वो प्रतिज्ञाकर्ता की इच्छा पर। कार्य करना या किसी कार्य को ना करने की प्रतिज्ञा प्रतिफल है, जो कि प्रतिज्ञाकर्ता यानी कि वचनदाता की इच्छा पर होना चाहिए। प्रतिफल होने के लिए ये आवश्यक है कि प्रतिफल वचनदाता की इच्छा पर ही होना चाहिए, अर्थात वचनदाता की इच्छा के बिना किया गया प्रतिफल अवैधानिक माना जाता है। केदारनाथ बनाम गौरी मोहम्मद के बाद में न्यायालय ने कहा था कि वचनदाता की इच्छा पर किया गया कार्य पर्याप्त प्रतिफल होता है, चाहे इससे वचनदाता को कोई भी व्यक्तिगत लाभ ना हुआ हो। इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि प्रतिफल का पहला महत्वपूर्ण आवश्यक तत्व क्या है? प्रतिफल वचनदाता की इच्छा पर होना चाहिए, मतलब प्रतिज्ञाकर्ता की इच्छा पर होना चाहिए। दूसरे आवश्यक तत्व को हम देखें, दूसरा हमारे पास आवश्यक तत्व है प्रतिफल वचन प्रतिज्ञा ग्रहीता या वचन ग्रहीता या अन्य व्यक्ति की ओर से होना चाहिए। प्रतिफल वचन ग्रहीता या किसी अन्य व्यक्ति द्वारा दिया जा सकता है। अधिनियम में इस बात का महत्व नहीं है कि प्रतिफल वचनदाता के द्वारा ही आए, अर्थात वह कार्य जो प्रतिफल का रूप धारण करने जा रहा है प्रतिज्ञा ग्रहीता या अन्य किसी व्यक्ति की ओर से किया जाना चाहिए। हमारा ये मुख्य जो आवश्यक तत्व है सेकंड वाला, ये क्या कह रहा है कि प्रतिफल के लिए ये आवश्यक नहीं होता है कि वचन ग्रहीता की ओर से ही प्रतिफल दिया जाए, वह किसी अन्य व्यक्ति की ओर से भी हो सकता है। इस संबंध में जो अंग्रेजी विधि है और भारतीय विधि जो है, इन दोनों में काफ़ी अंतर है। अंग्रेजी विधि के अंतर्गत प्रतिफल केवल वचन ग्रहीता ही दे सकता है, जबकि भारत की विधि ये कहती है कि वचन ग्रहीता के अलावा कोई अन्य व्यक्ति भी प्रतिफल दे सकता है।
तो ये जो दो आवश्यक तत्व हैं, ये भारतीय संविदा अधिनियम के प्रतिफल के अति महत्वपूर्ण आवश्यक तत्व हैं। प्रतिफल के कुछ अन्य आवश्यक तत्व भी हैं, जिनको भी हम एक बार देख लेते हैं। पहला है, प्रतिफल पर्याप्त हो, यह आवश्यक नहीं है, अर्थात कुछ प्रतिफल होना आवश्यक है। प्रतिफल में यह आवश्यक नहीं होता है कि प्रतिफल जो दिया जा रहा है वो पर्याप्त हो। अगर कुछ प्रतिफल भी होगा और वो प्रतिफल देने वाले की स्वतंत्र सहमति से होगा तो वह प्रतिफल भी आपका वैध प्रतिफल कहलाएगा। दूसरा हमारा आवश्यक तत्व में प्रतिफल वास्तविक होना चाहिए, अर्थात विधि की दृष्टि में उसका कुछ मूल्य होना चाहिए। प्रतिफल के संबंध में ये एक वैधानिक नियम है कि प्रतिफल जो है वो वास्तविक होना चाहिए और विधि के मतलब उस जो प्रतिफल के रूप में आप दे रहे हो उसका वास्तव में कोई कुछ ना कुछ मूल्य होना चाहिए, क्योंकि जहाँ प्रतिफल अवास्तविक होता है वहाँ पर आपका कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं हो पाएगा। तो आपका जो प्रतिफल है वो वास्तविक भी हो और विधि की दृष्टि में जो भी आप प्रतिफल के रूप में दे रहे हो उसका कुछ मूल्य भी होना चाहिए। तीसरा पॉइंट है, प्रतिफल कुछ कार्य अथवा वचन हो सकता है। अब प्रतिफल के रूप में ये आवश्यक नहीं है कि वो कीमती हो, कोई वस्तु हो या पैसा हो। प्रतिफल के रूप में कोई कार्य करने का वचन भी हो सकता है और किसी कार्य को ना करने का वचन भी हो सकता है। प्रतिफल के आवश्यक तत्व में चौथा हमारे पास है, प्रतिफल भूत, वर्तमान अथवा भावी हो सकता है। ये तीनों प्रकार के प्रतिफल हैं, ये भी हो सकते हैं। पांचवा है, प्रत्येक संविदा के लिए पृथक प्रतिफल होना आवश्यक है। अगर एक दो व्यक्ति हैं और वो तीन या चार कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं अलग-अलग टॉपिक पर, तो उनका जो प्रतिफल है वो भी अलग-अलग ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक संविदा का प्रतिफल आप तीन संविदा के अंदर चला रहे हो। छठा है, प्रतिफल का वचनदाता के लाभ के लिए होना आवश्यक नहीं है। अब यह आवश्यक नहीं होता है प्रतिफल में कि जो वचनदाता है उससे उसको ही उस प्रतिफल का लाभ प्राप्त हो रहा हो। और सातवां है, प्रतिफल विधिपूर्ण होना चाहिए। जो भी प्रतिफल प्रतिफल आप डिसाइड कर रहे हो वो लीगल होना चाहिए, विधिक होना चाहिए। आप न्यायालय में जाके उसको परिवर्तित करवा सकते हो, तो प्रतिफल आपका विधिपूर्ण होना चाहिए। आज हमने प्रतिफल के आवश्यक तत्वों को पढ़ा है। दो मेन आवश्यक तत्व थे जिनको हमने डिटेल में पढ़ा है, और प्रतिफल के अन्य आवश्यक तत्व भी हैं जो सात प्रकार के हैं, इनको भी हमने पढ़ा है। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि एलएलबी फर्स्ट सेम के स्टूडेंट के लिए मेरे ये सारे वीडियो जो हैं वो काफ़ी उपयोगी होंगे और साथ ही साथ जो लोग नेट की और सिविल जज और अन्य लॉ की कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। इसी आशा और उम्मीद के साथ धन्यवाद, शुक्रिया।